Hey student, welcome once again to your online classes. बच्चों, इस वाले वीडियो में हम Exercise नंबर 22 का क्वेश्चन नंबर 15, 16 और 17 आपको सॉल्व करना बताएंगे। बिल्कुल भी सिंपल से क्वेश्चन है। अब तक आपने जो मैंने वीडियोस बनाए थे उसमें आपने ये सीख लिया कि किस तरीके से हम बार ग्राफ बनाते हैं, सिंगल वाला बार ग्राफ, आगे चल करके हम डबल बार ग्राफ भी बनाना आपको सिखाएंगे। और इस वाले क्वेश्चन में, इस वाले वीडियो में हम क्या करेंगे, बार ग्राफ को देख करके, ठीक है, उसमें से कुछ क्वेश्चन दिया रहता है, जैसे हम पैसेज रीड करते हैं ना, ठीक है, इंग्लिश में पैसेज आता है ना, पैसेज रीड करो और उसके नीचे क्वेश्चन है उसी से रिलेटेड उसका आंसर दो। वही चीज़ यहाँ पर है, बार ग्राफ को देखना है और उसका आंसर आपको देना है, उस रिले-, उससे रिलेटेड ही दिया जाएगा क्वेश्चन, अलग नहीं दिया जाएगा, आपको देख कर ही बस समझ करके आंसर दे देना है, ठीक है। तो आइए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। और हमेशा की तरह मैं आपको बता दूं कि प्रीवियस वीडियोज़ जो मैंने बनाए हैं उनका लिंक और मैं जो नेक्स्ट वीडियोज़ बनाऊँगा उन सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं प्रोवाइड करा दूंगा, वहाँ से आप जाकर के देख सकते हो। अगर वहाँ से आपको नहीं मिलता है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में मांग सकते हो, ठीक है। यानी कि आपको ढूंढ करके परेशान होने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है, आप मुझसे कहिए, आधा काम मैं आपका कर दूंगा। बस आपका काम रहेगा मेन पढ़ना और पढ़ लिख करके अच्छे से मार्क्स लाना, ठीक है, और अपने जो आपके ड्रीम्स हैं उनको पूरा करना। आइए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा लंबा लेक्चर नहीं करेंगे हम। यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन जो हमारा है वो क्या है, what information does the bar graph give, यानी ये जो बार ग्राफ बना हुआ है ये क्या इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है। तो देखो कई बार तो हमें जो आंसर रहता है ना वो क्वेश्चन में ही छुपा रहता है, इस वाले क्वेश्चन के आंसर की जो बार ग्राफ है वो किस चीज़ के बारे में है, लेकिन यहाँ पर हमारे पास क्वेश्चन में नहीं दिया हुआ है, केवल यहाँ पर बोल दिया गया बार ग्राफ को देखिए जो कि दिया हुआ है। तो अब हमको बार ग्राफ को देख करके दिमाग लगाना है कि ये क्या दिया है। तो देखो तो इधर दिया हुआ है मार्क्स, इधर दिए हुए हैं सब्जेक्ट के नेम, यानी कि ये किसी बच्चे के रिजल्ट बताया गया है, यानी कि इस, किस सब्जेक्ट में कितने मार्क्स आया है वो यहाँ पर बताया गया है। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे कि द गिवन बार ग्राफ है ना, इस तरीके से आपको छोटा सा स्टेटमेंट खुद से बनाना है, रटना बिल्कुल भी नहीं ना, कि the given bar graph show that marks of a student in examination, यानी ये जो बार ग्राफ है वो एक स्टूडेंट के मार्क्स बता रहे हैं एक एग्जामिनेशन में। मैं फिर से रिपीट कर देता हूँ, अगर स्टेटमेंट थोड़ा सा आपको अटपटा लगे तो आप खुद से ईजी और बना सकते हो, खुद से हमेशा बनाना स्टेटमेंट, ना मैं बताऊँ वो वाला रटना और ना ही आपके जो बुक में दिया रहा है या जो आपके टीचर बताए उसको रटना तो बिल्कुल भी नहीं, स्टेटमेंट हमेशा अपने से बनाया जाता है, ठीक है। तो यहाँ पर आप क्या बना दोगे स्टेटमेंट कि the given bar graph is so that the marks of a student in the examination या इन ए एग्जामिनेशन, इस तरीके का बन जाएगा आपका आंसर। पहला आंसर हो गया कंप्लीट। तो ये हमें यहाँ पर बता रहा है पहला वाला बार ग्राफ। दूसरे क्वेश्चन में क्या है, in which subject is the student very good, जो स्टूडेंट है वो किस सब्जेक्ट में सबसे बेहतर है, सबसे अच्छा है। तो साफ साफ देखो मैथ्स का जो यहाँ पर हमारा लाइन जा रहा है ये सबसे ऊपर है ना, ये जो हमारा टावर है ये सबसे बड़ा टावर है, तो ये सबसे ज़्यादा, इसका मतलब कि सबसे अच्छा किस सब्जेक्ट में है वो बच्चा, मैथ्स में है। तो यहाँ पर हम लिख देंगे इन मैथ सब्जेक्ट, या फिर the student is very good in math, या फिर in the math subject student is very good, जो भी आप लिखना चाहो वैसे लिख सकते हो, बस देखना है बार ग्राफ और आंसर दे देना है। अगला question, In which subject he is he poor, ये मतलब कि जो बच्चा है वो किस सब्जेक्ट में सबसे ज़्यादा कमज़ोर है, पुअर है। तो साफ साफ दिख रहा है कि हिंदी सब्जेक्ट में वो बच्चा सबसे ज़्यादा कमज़ोर है। देखो थर्टी है ना और फोर्टी के बीच में लगभग मार्क्स आ रहा है उसका, यानी कि वो जो पुअर है सबसे ज़्यादा कमज़ोर जो है वो किस में है, हिंदी में है। तो he is poor in Hindi subject, इतना सा बस आपको लिख देना है। क्वेश्चन नंबर थर्ड भी हमारा हो गया कंप्लीट। अगला क्वेश्चन देखो, what is the average of his marks. तो इसके जो मार्क्स हैं उनका एवरेज कितना है। तो एवरेज निकालने के लिए क्या करना पड़ता है आपको पता ही होगा कि जितने भी टोटल मार्क्स हैं उनको ऐड करते हैं, प्लस करते हैं और टोटल सब्जेक्ट जितने हैं उनसे माइनस कर देते हैं। तो हम लोगों को पता होना चाहिए कितने मार्क्स लाया था। तो सबसे लास्ट वाले क्वेश्चन में थोड़ा सा आपको काम करना पड़ेगा। क्या काम करना पड़ेगा, सभी के हमको मार्क्स लिखने पड़ेंगे। देखते हैं इंग्लिश में उन्होंने कितना मार्क्स लाया है। तो इंग्लिश का टावर देखो आपको सीधे सीधे सिक्सटी में ले गया, यानी कि इंग्लिश में उन्होंने कितने मार्क्स लाए हैं, सिक्सटी मार्क्स लाए हैं। हिंदी में उन्होंने कितना लाया था, तो ये फोर्टी और थर्टी के देखो बीच वाली लाइन पे है ना, यानी कि ये कितना हुआ, थर्टी फाइव हुआ। तो इन्होंने हिंदी में कितना लाया है, थर्टी फाइव मार्क्स लाया है। अगला लेते हैं मैथ को। तो मैथ में इन्होंने कितना लाया है, तो ये सीधी लाइन हमारी गई यहाँ पर, ठीक है। अगर आपको पेंसिल आपके पास नहीं है या फिर आपको सीधी लाइन लेने में दिक्कत हो रही है तो आप फिर क्या कर सकते हो, रूलर का स्केल का यूज़ कर सकते हो। इस तरीके से आप रखना है यहाँ पर, तो आपको पता चल जाएगा कि देखो यहाँ पर आ रहा है हमारा आंसर, तो यानी कि वो सेवेंटी और एट्टी के बीच में आ रहा है। वैसे तो इसमें साफ साफ दिख ही जाता है, लेकिन मान लो कई बार आप कॉपी में अगर बनाते हो, आपके पास ये वाला है ना बार ग्राफ वाला पेपर नहीं है, तो आप क्या करना इस तरीके से स्केल का भी यूज़ कर सकते हो। तो यहाँ पर हमें साफ साफ दिख रहा है इस लाइन पर आ रहा है, यानी कि सेवेंटी फाइव होगा। सेवेंटी और एट्टी के बीच में क्या आएगा, सेवेंटी फाइव होगा। तो मैथ्स में उन्होंने सेवेंटी फाइव मार्क्स की स्कोर किया है। सोशल साइंस में कितना किया वो देख लेते हैं। तो सोशल साइंस में ये वाली हमारी लाइन आ रही है जो कि आ रही है सीधे सीधे फिफ्टी में, तो इसमें उन्होंने फिफ्टी लाया है। और लास्ट साइंस में देख लेते हैं जल्दी से, साइंस में भी उन्होंने सिक्सटी लाया है। दोनों में साइंस और इंग्लिश में उनका सेम मार्क्स है, तो यहाँ पर सिक्सटी। अब हमको क्या करना है इसका आंसर लिखने के लिए, देखो मैं यहीं पर आपको बता देता हूँ, कॉपी करने की जरूरत नहीं पड़ेगा। What is the average marks यहाँ पूछा गया ना, तो सिंपल आप लिखना क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर एवरेज मार्क्स, ठीक है। एवरेज मार्क्स लिख के इक्वल का साइन लगाना और सभी मार्क्स को ऐड कर देना। कितना है हमारे पास, सिक्सटी प्लस में थर्टी फाइव प्लस में सेवेंटी फाइव प्लस में फिफ्टी और प्लस में फिर से लास्ट में सिक्सटी है। और सभी को क्या करेंगे हम, टोटल जितने भी सब्जेक्ट हैं उनसे डिवाइड दे देंगे। तो टोटल सब्जेक्ट कितने हो गए हमारे, फाइव सब्जेक्ट हो गए, तो फाइव से इसको डिवाइड दे दो। तो ये कितना आ जाएगा हमारा, जीरो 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 फाइव और टेन हो जाएगा, है ना, फाइव फाइव टेन और ये जीरो, यानी टेन का जीरो हो गया, कैरी हो गया हमारे पास वन, सिक्स और वन सेवन, सेवन और सेवन फोर्टीन, फोर्टीन और फाइव नाइनटीन, नाइनटीन और थ्री हमारा कितना होता है, तो नाइनटीन और थ्री हो गया हमारा ट्वेंटी टू, ट्वेंटी टू और सिक्स हो गया ट्वेंटी एट। फिर से मैं एक बार ऐड कर लेता हूँ, हो सकता है कुछ गलत मत हो गया हो, क्योंकि छोटा सा भी गलती हुआ तो फिर पूरा आंसर गलत हो जाएगा। सेवन थ्री टेन हो जाएगा, ये सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन और फाइव हमारे कितना हो जाएगा ट्वेंटी वन, ट्वेंटी वन और ये सेवन हो जाएगा ट्वेंटी एट, बिल्कुल सही है हमारा। तो यहाँ पर हो जाएगा हमारा टू हंड्रेड एट्टी डिवाइड में फाइव, बस इसको कट कर दो और आपको जो एवरेज मार्क्स है वो पता चल जाएगा। फाइव वन जा फाइव, ऊपर में फाइव फाइव जो हो जाएगा हमारा कितना ट्वेंटी फाइव, यहाँ पर से कितना बच गया ट्वेंटी एट में से ट्वेंटी फाइव कटा हुआ तो तीन बच गया, थ्री बच गया, वो आगे जाकर इसे थर्टी बना देगा, तो ये हो जाएगा हमारा फाइव सिक्स जा थर्टी, यानी जो एवरेज मार्क्स है उनका वो कितना है फिफ्टी सिक्स मार्क्स जो है उनका ना एवरेज है। Is that clear? तो ये हो जाएगा हमारा आंसर। तो इस तरीके से आपको एवरेज निकालना था और ये हो गया हमारा फिफ्टीन नंबर का क्वेश्चन भी कंप्लीट। आइए जल्दी से सिक्सटीन नंबर का क्वेश्चन देखते हैं क्या हमारे पास।
In a survey 85 families of a colony, है ना, यानी कि एक फैमिली में 85, एक कॉलोनी है उसमें 80 टोटल कितने फैमिली रहते हैं, 85 फैमिली रहते हैं। तो the number of members in each family was recorded, यानी कि सर्वे किया गया और पता लगाया गया कि टोटल जो 85 फैमिली है उनमें कितने लोग रहते हैं, कितने मेंबर्स रहते हैं, सभी को मिला करके मम्मी पापा दादा दादी हैं तो बच्चे हैं तो टोटल कितने मेंबर्स हैं, ये बताया गया यहाँ पर। And the data has been represent by the following bar graph. ये जो हमें bar graphs दिया हुआ है इसके अनुसार हमें डाटा बताया गया है। जैसे देखो क्या हुआ कि जो यहाँ पर टू मेंबर है, यानी देखो यहाँ पर साफ साफ लिखा हुआ है नंबर ऑफ मेंबर्स, इधर नंबर ऑफ फैमिलीज बताया गया है, यानी कि टू मेंबर कितने फैमिली में है, तो टोटल फाइव फैमिली में टू मेंबर है, ठीक है। तीन थ्री मेंबर्स यानी कि मान लो मम्मी पापा और एक बच्चे होंगे, वो उस टाइप से कैसे कितने फैमिली हैं, तो उस टाइप से टोटल फोर्टी फैमिली है, ठीक है। फोर मेंबर यानी कि दो पेरेंट्स है ना और दो बच्चे, ऐसे वाले कितने फैमिली हैं वहाँ पर, तो वह ऐसे वाले वहाँ पर टोटल ट्वेंटी फाइव फैमिली ऐसे हैं जहाँ पर फोर बच्चे हैं, ठीक है ना। ये फोर टोटल मेंबर फोर है, यानी कि एक मम्मी पापा होंगे दो बच्चे होंगे, ठीक है। फाइव यानी कि फाइव मेंबर है टोटल फैमिली में, ऐसे कितने फैमिली हमारे पास है, तो ऐसे हमारे पास टोटल फिफ्टीन फैमिली है। समझ में आ गई बात ना, ये हमको यहाँ पर bar graphs में दिया गया है। अब आ जाते हैं क्वेश्चन आंसर में। तो क्वेश्चन आंसर क्या है फर्स्ट हो रहा, what information does the bar graph give, यानी ये जो bar graphs बना है ये क्या इन्फॉर्मेशन दे रहा है। तो ये देखो यहाँ पर हमको स्टार्टिंग में ही आंसर दे दिया गया है, तो यहाँ पर हम इसी में से बना लेते हैं स्टेटमेंट कि the given bar graph show that, ये जो गिवन bar graphs है हमें वो शो कर रहा है number of members of 85 family of a colony, ठीक है, यानी कि एक कॉलोनी में है ना 85 फैमिलीज में जो नंबर ऑफ मेंबर्स हैं उनके बारे में हमको बताया गया है। तो बस इस तरीके से आपको स्टेटमेंट बना देना है खुद से। ये हो गया हमारा फर्स्ट का आंसर। आइए जो सेकंड क्वेश्चन है उसे देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है how many families have three member. तो आप चाहिए अपने bar graphs में, आप bar graphs में फोकस कीजिएगा, मैं यहाँ पर क्वेश्चन रीड कर रहा हूँ। तो थ्री मेंबर्स वाले कितने फैमिली हैं, तो टोटल हमारे पास फोर्टी फैमिली है। मैंने स्टार्टिंग में बताया था, फिर से आप देख लो यहाँ पर सबसे बड़ा टावर थ्री मेंबर का है और वो कितने में जा रहा है, फोर्टी में जा रहा है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे forty families have three members. How many की जगह में फोर्टी लिख देना, फैमिलीज हैव थ्री मेंबर, इसका आंसर हो जाएगा। यानी कि फोर्टी फैमिली ऐसे हैं जिनके में टोटल थ्री मेंबर उस फैमिली में, ठीक है। अगला देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, how many people live alone, कितने लोग अकेले रह रहे हैं, ठीक है, यानी ऐसे कितने लोग हैं जो अकेले रह रहे हैं, यानी कि जिसमें दो दो मेंबर भी नहीं, केवल वो अकेला है। तो ऐसे फैमिली को हम जानने के लिए क्या करेंगे, देखो टोटल वहाँ पर 85 फैमिली था, तो हम यहाँ पर क्या करेंगे 85 में से माइनस कर देंगे जितने भी टोटल वहाँ पर लोग हैं ना उनको माइनस कर देंगे। तो पहला तो हमारे पास कितने फैमिली थे, टू मेंबर वाले फाइव फैमिली थे, तो यहाँ पर फाइव, फिर उसके बाद फिर प्लस कर दो, हमारे पास थ्री मेंबर वाले कितने हैं, फोर्टी हैं, तो प्लस में फोर्टी, फिर फोर मेंबर वाले कितने हैं, ट्वेंटी फाइव हैं, तो प्लस में ट्वेंटी फाइव, और फिर प्लस में फाइव मेंबर वाले कितने हैं, तो फिफ्टीन है, तो प्लस में फिफ्टीन। तो ये हमारा कितना हो जाएगा टोटल, एट्टी फाइव में से माइनस हो जाएगा हमारा, इसको पूरा को ऐड करके माइनस करेंगे एक ही बार में, तो हो जाएगा फाइव फाइव टेन और फाइव फिफ्टीन, फिफ्टीन का फाइव हो गया, कैरी हो गया हमारे पास वन, वन वन टू, और ये फोर हो जाएगा हमारा, और इसके बाद फोर फोर हो जाएगा एट, यानी टोटल एट्टी फाइव में से एट्टी फाइव माइनस हुआ तो जीरो, यानी कि जीरो पीपल ऐसे हैं जो कि अकेले रहते हैं, यानी कि एक भी पीपल वहाँ ऐसा नहीं है जो अकेले रहता हो।
हर फैमिली में कोई ना कोई उसके साथ में ज़रूर है, भले बच्चे नहीं हैं तो एक है ना, दोनों माता पिता अभी भी हैं, ठीक है, हो सकता है बाद में वो है ना पेरेंट्स हो जाए। तो इस तरीके से वहाँ पर टोटल हमारे पास ऐसे जीरो लोग हैं जो कि अकेले रहते हैं। समझ आ गया? इस तरीके से आपको सॉल्व करके निकालना है। अगला क्वेश्चन हमारे पास, which type of family is the most common, किस टाइप के फैमिली जो है वो मोस्ट कॉमन है यहाँ पर, और how many member are there in each family of this kind, और कितने मेंबर्स हैं उस फैमिली में, ठीक है। तो यहाँ पर आपको bar graphs देखना है और ये दिमाग लगाना है कि कैसे वाले ऐसा कौन सा फैमिली जो सबसे ज़्यादा वहाँ पर रहता है। देखो 85 फैमिली में आप ध्यान दोगे तो 40 फैमिली ऐसे हैं जिसमें केवल 3 मेंबर हैं, समझ आ रहा है ना, यानी कि वो जो है ना हमारा वो जो फैमिली है उस टाइप का फैमिली वो क्या है, कॉमन है। कॉमन का मतलब होता है सबसे ज़्यादा, ठीक है, सबसे ज़्यादा जिस टाइप से रहते हैं उनको कॉमन कहा जाता है। तो 3 मेंबर वाले जो फैमिली है वो सबसे ज़्यादा क्या है, कॉमन है। और यहाँ पर अगला क्वेश्चन उसी में दिया हुआ है, how many members are there in each family of this kind, कितने मेंबर हैं, तो there are three, three member in this kind of family. इस टाइप से जो फैमिली उसमें केवल 3 मेंबर्स हैं। ये आपको इसका आंसर लिख लेना है। समझ आ गया ना कॉमन का मतलब, बस यही इसमें समझना था और कुछ नहीं है। अगला जो क्वेश्चन नंबर 17 है ये उसे सॉल्व करते हैं। देखो ये क्या है हमारा क्वेश्चन नंबर 17 में, given below is bar graph showing the height of 5 mountain peaks, ठीक है, यानी कि 5 माउंटेन पीक के यहाँ पर हमें हाइट दिए गए हैं, जैसे कि माउंट एवरेस्ट का दिया हुआ है, ठीक है ना, नंदा देवी का दिया हुआ है, नंदा देवी का, अन्नपूर्णा का दिया हुआ है। तो इन सभी के हमें माउंटेन की जो हाइट है ना वो बताया गया है। और ध्यान ये रखना कि जो हाइट है वो किस चीज़ में है, मीटर में होता है। यहाँ पर वैसे लिख भी दिया है, मान लो एग्जाम में बस केवल हाइट लिख दिया गया, मीटर वगैरह नहीं लिखा, तो आपको याद रखना है, समझना इस बात को कि जो हाइट होते हैं वो मीटर में ही निकाले जाते हैं किसी भी माउंटेन पीक के। अब सेंटीमीटर देखो तो छोटा छोटा होता है, सेंटीमीटर में तो मेजर हम कर नहीं पाएंगे, करेंगे भी ना तो मीटर में ही करेंगे और उसके बाद फिर उसको डिवाइड देंगे सेंटीमीटर, मल्टीप्लाई करेंगे 100 से तो हमारा सेंटीमीटर में निकलेगा। मतलब कहने के यही मतलब है मेरा कि जब कभी भी हमें बड़ी चीज़ों का जब कभी भी हमें मेजरमेंट दिया रहता है तो वो मीटर में ही दिया रहता है, और ज़्यादा बड़े हैं तो फिर उसको किलोमीटर में दिया जाता है। जैसे डिस्टेंस वगैरह दिल्ली से मुंबई के बीच है ना कितना डिस्टेंस है तो वो सब किलोमीटर में रहते हैं, ठीक है। तो अब आइए स्टार्ट करते हैं इस टेबल को देखना और इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो देना। सबसे पहले तो यहाँ पर आप देख लो कि सबसे बड़ा कौन सा है हमारा पीक, माउंट एवरेस्ट है। वैसे तो इसका जो यहाँ पर दिया हुआ है हाइट ना वो 8800 दिया हुआ है, लेकिन अभी इसकी हाइट थोड़ी सी और कुछ मेजरमेंट ली गई है, नई वाली ना जो अपडेट हुई है ना शायद इसमें 44 और कुछ हुआ है, तो यहाँ पर नॉर्मल हमें एवरेज दिया हुआ है। चलो वो सब बाद में डिस्कस करेंगे ईवीएस वगैरह में। यहाँ पर हम क्वेश्चन देखते हैं क्या है, which is the highest peak and what is its height, यानी कि कौन सा जो है जो पीक है वो सबसे ज़्यादा ऊंचा है और उसका हाइट कितना है। तो यहाँ पर हमारा सबसे ऊंचा कौन सा है, साफ साफ दिख रहा है माउंट एवरेस्ट जो है वो सबसे ऊंचा है। तो Mount Everest is the highest peak and इसका हाइट कितना है, तो its height is 8800 metres. ये हो गया फर्स्ट का आंसर। देखा कितना सिंपल था, बस देखा हमने और आंसर बता दिया। अगला question, what is the ratio of the height of the highest peak and the next highest peak, ठीक है, यानी कि जो हमारा हाईएस्ट पीक है और उसके बाद वाला जो हाईएस्ट पीक है, यानी कि हाईएस्ट पीक ये है हमारा माउंट एवरेस्ट और उसके बाद कौन सा है, माउंट एवरेस्ट तो थोड़ा छोटा है, ये वाला हमारा, इसको क्या बोलते हैं, कांचनजंगा। रुकिए एक सेकंड मैं इसको रीड करता हूँ उधर से देख।
शायद मेरे ख्याल से ये कांचनचुंगा लिखा हुआ है, ठीक है, तो ये हो जाएगा हमारा कांचनजुंगा, जे है तो जुंगा हो जाएगा, ठीक है। कांचनजुंगा जो है वो उसके बाद आ रहा है हमारा माउंट एवरेस्ट के बाद, ठीक। तो नेपाल वगैरह में ना, इसीलिए इनका नाम थोड़ा सा इस तरीके से चाइनीज़ थोड़ा सा नाम हो जाता है, जिसको हमको रीड करने में थोड़ा सा दिक्कत होता है, क्योंकि हम तो चाइनीज़ है नहीं। तो यहाँ पर हमारा इसका आंसर देखो क्या हो जाएगा, यहाँ पर हम क्या करना है, रेशियो बताना है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे सबसे पहले तो इसका आंसर जब लिखना शुरू करना है ना, तो इस तरीके से लिखना, हाईएस्ट पीक इक्वल टू 8800 और फिर सेकेंड हाईएस्ट पीक या फिर नेक्स्ट हाईएस्ट पीक यहाँ पर वर्ड यूज़ किया तो नेक्स्ट हाईएस्ट पीक लिखना और इक्वल टू करके लिखना 8200, ठीक है। दोनों का जब आंसर लिख लेना आप 8800 और 8200 का, उसके बाद फिर लिखना रेशियो, ठीक है। रेशियो निकालने के लिए आपको कुछ नहीं करना है, केवल दोनों को क्या करना है, डिवाइड दे देना है। तो रेशियो लिखना और उसके बाद फिर 8800 को डिवाइड दे देना 8200 से, टू जीरो से टू जीरो कट जाएगा हमारा, ठीक है। उसके बाद ये दोनों हमारे देखो टू से कट हो रहे हैं, ऊपर में टू फोर जाए एट, टू फोर जाए एट और नीचे में टू फोर जाए एट और टू वन जा टू हो जाएगा, यानी कि जो इसका रेशियो निकलेगा वो कितना निकलेगा, forty four ratio forty one. Divide को ही एक्चुअल में रेशियो कहते हैं, ये सब मैंने आपको रेशियो वाले चैप्टर में बता दिया है। तो फिर इक्वल करके एक बार और आप इसको इस तरीके से लिख लेना रेशियो के टर्म पे, तो इसका रेशियो जाएगा forty eight sorry forty four ratio forty one, इस तरीके से इसका रेशियो निकालना है आपको, समझ में आ गया ना। यानी कि सबसे पहले हाईएस्ट माउंटेन पीक का जो मेजरमेंट है वो लिख लेना, नेक्स्ट हाईएस्ट पीक का लिख लेना, उसके बाद रेशियो लिख करके दोनों को डिवाइड दे देना, डिवाइड देने के बाद जो भी आंसर आएगा उसको एवरेज के टर्म पे इस तरीके से लिख लेना है आपको। Is that clear? ये हो जाएगा हमारा सेकंड का आंसर। थर्ड क्या है, arrange the highest of the given peak in descending order. Descending का मतलब बताओ जल्दी से, क्योंकि कई बार बच्चों को मैं देखता हूँ कि क्लास नाइन टेन में पहुंच जाते हैं और असेंडिंग डिसेंडिंग में कंफ्यूज ही रहते हैं, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत रहना। असेंडिंग देखो ए से स्टार्ट हो रहा है ना, ए क्या है, छोटा है, तो वो क्या हो जाएगा हमारा छोटे से बड़ा। डिसेंडिंग क्या है, बाद में आता है तो वो बड़ा है, तो वो क्या हो जाएगा डिसेंडिंग मतलब बड़े से छोटा। इस तरीके से आप कुछ भी अपने दिमाग में बैठा लो, अगर आप कंफ्यूज होते हो, बहुत सारे क्योंकि बच्चे कंफ्यूज रहते हैं, तो अगर आप कंफ्यूज रहते हो मान लो, तो इस तरीके से कुछ ना कुछ ट्रिक बैठा लो अपने दिमाग में जिससे आप कभी ना भूलो। तो डिसेंडिंग का मतलब बड़े से छोटा क्या करना है आपको, इसको डिसेंडिंग ऑर्डर में करना है। तो सबसे बड़ा हमारा कौन सा हो जाएगा, इसको आप सिंपली लिखना है ना, given peak in descending order, फिर इक्वल का साइन लगाना और उसके बाद लिख देना सबसे बड़ा तो हमारा ये है, तो 8800 लिखेंगे। उसके बाद फिर कौन सा आ रहा है हमारा, तो उसके बाद हमारा आ रहा है 8200। तो आप चाहो तो ये वाला सिंबल भी लगा सकते हो कि ये हमारा सबसे बड़ा है तो इसको बड़ा वाला साइन ऐसे वाला, ठीक है, ग्रेटर का साइन। उसके बाद 8200 है, ठीक है। उसके बाद फिर हमारा कौन सा है, ये वाला है, कौन सा इसका नाम है ना, नांगा क्या लिखते हैं, पर्वत, नांगा पर्वत जो इसका नाम दिया गया है, तो ये वाला हो जाएगा। उसके बाद हमारा तो 8000 है इसका एक्चुअल में। और उसके बाद फिर नांगा पर्वत के बाद कौन सा है, तो ये वाला है हमारा, ठीक है, नंदा देवी, तो ये हमारा हो जाएगा 7500। और फिर लास्ट में हमारे पास कौन सा आ रहा है, तो ये वाला आ रहा है अन्नपूर्णा, इसका कितना है हाइट, तो इसका है 6000 मीटर। इस तरीके से आपको लिख लेना है। चाहो तो आप नेम भी लिख सकते हो, मतलब मेजरमेंट तो देना ही देना है, साथ ही साथ आप नेम भी दे सकते हो, माउंट एवरेस्ट, फिर उसके बाद फिर ये वाला कांचनजुंगा, फिर है ना हमारा नांगा पर्वत, उसके बाद नंदा देवी और फिर अन्नपूर्णा। इस तरीके से आप लाइन से उसे जमा करके लिख भी सकते हो। तो I hope आपको अच्छे समझ में आ गया होगा कि कैसे आपको आंसर देने 15, 16, 17 क्वेश्चन के, और इसमें से एक क्वेश्चन आने के चांसेस हैं, बार ग्राफ भी बनाने के लिए आ सकता है और इस टाइप से भी क्वेश्चन में एग्जाम में आते हैं कोई ना कोई, जैसे क्लास सिक्स में तो आता ही आता है, class 7 में भी अगर आपके टीचर का मन किया तो आप इसमें से आपको क्वेश्चन दिया जा सकता है, ठीक है। इन तीनों में से एक क्वेश्चन तो अच्छे से सीख के जाना। I hope आपको समझ में आ गया होगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.